अहमदाबाद में सीरियल ब्लास्ट केस में 38 लोगों को फांसी दिए जाने वालों में आतंकी संगठन सिमी का मास्टरमाइंड सफदर नागौरी भी है, जिसका संबंध एमपी के उज्जैन से है। नागौरी भोपाल सेंट्रल जेल में बंद है। सफदर नागौरी समेत 38 आतंकियों को अहमदाबाद में 2008 में हुए सीरियल ब्लास्ट में फांसी की सजा सुनाई गई है। नागौरी 2017 तक साबरमती जेल में बंद रहा। उसने जेल में बंद 22 इंडियन मुजाहिदीन और सिमी के तमाम आतंकियों को फरार कराने की ऐसी साजिश रची थी कि जेल प्रशासन ही नहीं, बल्कि देश की शीर्ष जाँच एजेंसियाँ भी चौंक गई थीं। उसने जेल ब्रेक की तैयारी छह साल पहले शुरू कर दी थी। हालाँकि एक पपीते ने आतंकियों के मंसूबे पर पानी फेर दिया और जेल ब्रेक रुक गया। उसने साथियों को अपना बर्ताव बेहद अच्छा करने को कहा। गुड बुक में आकर उसने डिस्टेंट लर्निंग की अनुमति हासिल की और डिग्री भी ले ली। पीएचडी की मंजूरी ली और जेल की लाइब्रेरी से ई सर्फिंग की परमिशन लेने में कामयाब हो गया। नेट में सुरंग बनाने के तरीके खोजने लगा। जेल के पास से गुजरती रेलों से दिशा का अनुमान लगाया। साथियों को माली का काम दिलाकर सुरंग खोदना शुरू की और तीन सौ छियासठ फीट सुरंग खोद डाली। नेट के ज़रिए आईएसआई से संपर्क बनाया और केरल से लक्षद्वीप होते हुए अरब या पाकिस्तान पहुँचने का प्लान बनाया। मकर संक्रांति का दिन भागने के लिए फाइनल हुआ। इसी बीच पपीता तोड़ने एक सिपाही पेड़ पर चढ़ा, लेकिन नीचे लोहे के ढक्कन पर आ गिरा। ढक्कन उठाते ही सुरंग की पोल खुल गई। सिमी समेत कई इस्लामिक संगठन से जुड़े सफदर नागौरी, कमरुद्दीन नागौरी और आमिल परवेज उज्जैन ज़िले के रहने वाले हैं। उज्जैन के विक्रम विश्वविद्यालय में पढ़ने वाले सफदर नागौरी, यह बर्फ़ की आग कब बुझेगी, लेख से चर्चाओं में आया था। नागौरी उज्जैन ज़िले की तहसील महिदपुर के नागौरी गाँव में पैदा हुआ था। उसके पिता Gahiruddin Nagauri Ujjain police crime branch में थे, जो 2005 में असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के पद से रिटायर्ड हुए। नागौरी ने 1999 में विक्रम यूनिवर्सिटी में ग्रेजुएट कंप्लीट किया। यूनिवर्सिटी में पढ़ाई के दौरान ही वह सिमी यानी student Islamic movement of India से जुड़ गया था। उसे प्रदेश अध्यक्ष का पद मिला था। उन्नीस में बाबरी विध्वंस और उसके बाद हुए सांप्रदायिक दंगों के बाद नागौरी कट्टरपंथी बन गया। उन्नीस सौ तिरानवे में बना सिमी से जुड़ गया नागौरी के खिलाफ पहला केस उन्नीस में उज्जैन के महाकाल पुलिस थाने में दर्ज हुआ। उन्नीस में इंदौर में केस हुआ। इंदौर पुलिस ने उसे गिरफ़्तार करने के बाद रिहा कर दिया था। गलत एक्टिविटीज़ में शामिल होने की वजह से पिता ने उससे नाता तोड़ लिया। 2001 में संगठन पर प्रतिबंध लगने से पहले वह अंडरग्राउंड हो गया, लेकिन उज्जैन और आसपास के इलाकों में 2005 से 2007 के बीच एक्टिव रहा।
मस्जिदों में भड़काऊ भाषण देता रहा। सिमी पर प्रतिबंध के बाद उज्जैन के तोपखाना क्षेत्र में सिमी के कार्यालय से महाकाल थाना पुलिस ने विवादित किताब और भड़काऊ पोस्टर बरामद किए थे। उज्जैन के महाकाल, खारकुआं और माधवनगर थाने में कई अपराध दर्ज हैं। TIME8 MADHYAPRADESH के लिए उज्जैन से विजेंद्र यादव की रिपोर्ट।
मैं हूं सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं TIME8MADHYAPRADESH। अगर अब तक आपने TIME8MADHYAPRADESH को सब्सक्राइब नहीं किया है तो TIME8MADHYAPRADESH को सब्सक्राइब कर लीजिए, यह आपका अपना चैनल है। इसके साथ ही चैनल को लाइक, फॉलो और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। हमें हमेशा इंतजार बना रहता है आपके कमेंट्स का।